Welcome back friend on my YouTube channel chemistry sir ANISH KUMAR AZAD। और आज के इस सेशन में हम लोग बात करेंगे स्पेशली Health department बिहार सरकार का, स्वास्थ्य विभाग बिहार सरकार के रिगार्डिंग ये सेशन है। और स्वास्थ्य विभाग में जो Contractual एम्प्लॉई हैं, जो NHM के एम्प्लॉई हैं, नेशनल हेल्थ मिशन के तहत जिनका बहाली होता है, उस कर्मचारियों पर जो, जो भी उनको क्या सुविधाएँ मिल रही हैं, क्या दिक्कतें हो रही हैं, उस पर ये सेशन है और इस पर ही मैं इस सेशन में चर्चा करूंगा। तो निश्चित रूप से ये वीडियो जो है Health department बिहार गवर्नमेंट पर के जितने भी Contractual स्टाफ हैं, चाहे वो BHM हो, BCM हो, STS हो, STLS हो, अकाउंटेंट हो, काउंसलर हो, वेक्टर बॉर्न डिजीज सुपरवाइजर हो, मेडिकल ऑफिसर हो, GNM हो, CHO हो, सभी के लिए ये सेशन है। तो निश्चित रूप से ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है जिस पर सभी को ज़रूर सुनना चाहिए और इस पर में पार्टिसिपेट करना चाहिए। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप देखेंगे कि स्वास्थ्य विभाग में जो भी संविदा पर कार्य कर रहा है कर्मचारी, जैसे वो BHM है, BCM है, STS है, काउंसलर, अकाउंटेंट है, वेक्टर बॉर्न डिजीज सुपरवाइजर है, CHO है, GNM है, LT है, जितने भी Contractual स्टाफ हैं जो नेशनल हेल्थ मिशन, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत जिनका बहाली हुआ है, तो आप अक्सर देखिएगा कि उनको जो है कभी उनसे आप मिलिए तो आप बातचीत में ही पता चलेगा कि पेमेंट जो है समय पर नहीं मिलता है। ठीक है, पेमेंट जो है समय पर नहीं मिलता है। तो यह बहुत ही गंभीर मुद्दा है जिसको सभी को सुनना चाहिए और इसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए कि निश्चित रूप से आप देखेंगे तो बिहार गवर्नमेंट का अगर आप BHM के लिए ही मैं बात करूं, या मैं बात करूं GNM के लिए बात करूं, या CHO के लिए बात करूं, या NM के लिए बात करूं, मतलब जितने भी पोस्ट हैं Health department बिहार का जो NHM के तहत हैं, ठीक है, मैं उनकी बात करूँ तो आप अक्सर मिलेगा तो बोलेंगे कि अभी मेरा सैलरी जो है चार महीना से नहीं मिला हुआ, मेरा सैलरी तीन महीना से नहीं मिल रहा हुआ है। और जो भी कैंडिडेट हैं, चाहे वो BHM के हो, BCM के हो, जो मॉनिटरिंग कर रहे हैं, जो स्वास्थ्य विभाग में काम कर रहे हैं, जो बड़े पदों पर हैं, जैसे BHM हो गया, ठीक है, और डॉक्टर्स भी हैं तो उनका भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तो BHM हो गए, BCM हो गए, ठीक है, अकाउंटेंट, काउंसलर, STS और भी महत्वपूर्ण पद हैं, ठीक है, आप हमेशा मिलेगा, CHO से मिलेगा तो निश्चित रूप से उनके द्वारा बताया जाएगा कि बहुत प्रेशर में जी रहे हैं। क्या हुआ तो प्रेशर में क्यों जी रहे हैं? तो देखिए, स्वास्थ्य विभाग में जो है बिहार सरकार में आपको पेमेंट टाइम से नहीं मिलता है, मतलब मंथली जो आपको जो पेमेंट होना है टाइमली, ठीक है, वो टाइमली पेमेंट नहीं होता है, ठीक है, जिससे जो NM है, जीएनएम है, सीएचओ है, चाहे जो भी पद है स्वास्थ्य विभाग का, उनका घर कैसे चलेगा ये सोचने का विषय है। निश्चित रूप से आप देखेंगे तो हमेशा से कमेंट आता रहता है कि सर इस पर कुछ एक वीडियो बनाइए, थोड़ा सा जागरूक कीजिए। तो निश्चित रूप से इसी के लिए सेशन है कि समय पर पेमेंट जो है स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारियों को नहीं मिलता है। और आप निश्चित रूप से आप कहीं भी चल जाइए, पूरे ऑल ओवर बिहार के किसी भी हॉस्पिटल, गवर्नमेंट हॉस्पिटल आप विजिट कर लीजिए, वहाँ पर B H M, B C M, S T S, counsellor, accountant, C H O, G N M, N H M के जो भी पद हैं, ठीक है, चाहे वो डॉक्टर हो, जी एन एम हो, एन एम हो, जो भी हो, एल टी हो, आप उनसे जो कॉन्ट्रेक्चुअल स्टाफ है बात कीजिएगा तो मालूम चलेगा कि उनका जो सैलरी जो है वो चार महीना से नहीं मिला है, छः महीना से नहीं मिला है, तीन महीना से सैलरी नहीं मिला है, ठीक है। और वही विभाग पर कार्य करने वाले, उसी विभाग में कार्य करने वाले जो एन एम है, अगर मैं एन एम का ही तुलना करूँ, ठीक है, एक पद जो है एन एम का, अगर मैं एन एम का पद का तुलना करूँ तो जो कॉन्ट्रैक्ट पर जो एन एम काम कर रही हैं उनको सैलरी चार महीना से नहीं मिला हुआ है। आप सोच सकते हैं, सेम काम कर रही हैं एन एम, ठीक है, और उसी पद पर, उसी पद पर परमानेंट जो एन एम काम कर रही हैं उनका सैलरी अप टू डेट है, चूँकि वो बिहार सरकार के कर्मचारी हैं और स्वास्थ्य विभाग में संविदा पर जो NHM के कर्मचारी हैं उनको टाइम से पेमेंट नहीं मिलता है। तो ये बहुत ही गंभीर मुद्दा है जिसको गवर्नमेंट को भी ध्यान देना चाहिए कि निश्चित रूप से आप विभाग में काम करा रहे हैं, एक ही काम कर रही है नर्स, दोनों नर्स ही हैं, दोनों एनएम ही हैं, लेकिन फिर भी जो है एक को पेमेंट आप टाइम पर दे रहे हैं और एक को पेमेंट आप टाइम पर नहीं दे रहे हैं। तो निश्चित रूप से क्या बीतेगी आप समझ सकते हैं, कैसे घर चलेगा, कैसे गुजारा होगा। एक बात। दूसरी बात कि वेतन विसंगति जो है बहुत ज़्यादा है स्वास्थ्य विभाग में। आप देखेंगे तो आप मैनेजर का पद जो होता है उसके लिए जो है आप देखेंगे तो पंद्रह हज़ार पहले, मतलब कि मोटा मोटी अट्ठारह हज़ार बीस हज़ार पर मैनेजर को रखा जाता है, जो कि बहुत बड़ा पद है। बी एच एम जो होता है, ब्लॉक हेल्थ मैनेजर, बहुत बड़ा पद है, लेकिन बीस हज़ार पच्चीस हज़ार उनका वेतन आपको मिलता है स्टार्टिंग में। तो बताइए कितना शर्म की बात है कि इस तरह से जो है स्वास्थ्य विभाग के जो संविदा कर्मचारी है उनका जो है शोषण होता है। इसके साथ ही साथ आप जाएंगे तो देखेंगे विभाग में, अगर स्वास्थ्य विभाग में आप विजिट करें, हॉस्पिटल का, गवर्नमेंट हॉस्पिटल को विजिट करें, तो आप देखेंगे कि हमेशा उनके मन में रहता है कि बहुत प्रेशर में क्या हुआ भाई, तो टारगेट इतना करना है, इतना जांच करवाना है, इतना दवा शुरू करना है, ठीक है, इतना ये काम करना है, मतलब हमेशा टारगेट दिया जाता है और हमेशा प्रेशर बना कर रखा जाता है संविदा कर्मचारियों पर, ठीक है। तो निश्चित रूप से गवर्नमेंट को इस पर संज्ञान लेना चाहिए कि आखिर क्यों नहीं पेमेंट मिल रहा है, टाइमली पेमेंट क्यों नहीं मिलता है संविदा कर्मचारियों को। काम तो वो भी कर रहे हैं। निश्चित रूप से आप एक कर्मचारी जो है, एक नर्स जो काम कर रही है, एनएम जो काम कर रही है, उनको आप दे रहे हैं साठ हज़ार रुपया, पचास हज़ार रुपया, और उसी पोस्ट पे एनएम जो संविदा पर काम कर रही है उनको आप दे रहे हैं ग्यारह हज़ार रुपया, बारह हज़ार रुपया। ये कहाँ का न्याय है बताइए। तो वेतन विसंगति भी बहुत ज़्यादा है, पेमेंट टाइम पर नहीं मिलने से जो है कार्य स्थल पर जो है कार्य क्षमता पर प्रभाव पड़ता है। दिमाग में ज़ाहिर सी बात है, इस बात को नोटिस कीजिएगा अगर आप स्वास्थ्य विभाग में काम कर रहे हैं तो ये प्रेशर ज़रूर रहता है कि भाई मैं इस पद पर काम कर रहा हूँ लेकिन मेरा सैलरी इतना है, और उसी विभाग में एक फोर्थ ग्रेड का परमानेंट कर्मचारी है तो उसका पेमेंट बहुत ज़्यादा है। तो ये बहुत ही गंभीर विषय है जिस पर सभी स्वास्थ्य संविदा कर्मचारियों को विचार करना चाहिए। इसके साथ साथ आप देखेंगे टारगेट, टारगेट भी दिया गया कि इतना जांच करवा दो, इतना ये काम कर दो। टारगेट में हमेशा प्रेशर में रखा जाता है स्वास्थ्य संविदा कर्मचारी को। रेगुलर कर्मचारी पर कभी जो है टारगेट का डंडा नहीं चलता है, लेकिन कॉन्ट्रेक्चुअल स्टाफ पर जो है हमेशा जो है आप देखेंगे तो टारगेट का डंडा चलता है कि हाँ इतना करना है, इतना टारगेट पूरा करना, नहीं तो आपको सैलरी बंद कर दिया जाएगा। लेकिन कभी मैंने ये नहीं देखा, मैं भी देख रहा हूँ, लगातार विश्लेषण करता हूँ हेल्थ सेक्टर का, तो देख रहा हूँ कभी जो है रेगुलर कर्मचारी पर आपको डंडा नहीं चला है गवर्नमेंट का। जब भी चला है तो कॉन्ट्रेक्चुअल स्टाफ पर चला है, संविदा कर्मचारी पर चलता है। इसके साथ साथ आप जाएंगे देखेंगे स्वास्थ्य विभाग में तो इतना भारी संख्या में सीटें खाली हैं कि कर्मचारी जो है स्वास्थ्य विभाग के जो भी पदाधिकारी या कर्मचारी जो संविदा पर काम कर रहे हैं हमेशा प्रेशर में जी रहे हैं। क्यों प्रेशर में जी रहे हैं? उनको अपने काम के अतिरिक्त और भी विभागों का उनको प्रभार दे के काम चला रहा है स्वास्थ्य विभाग। तो आप समझिए कि एक तरह से जनता के साथ भी धोखा है बिहार सरकार स्वास्थ्य विभाग का कि जनता को उचित जो स्वास्थ्य सुविधाएं मिलनी चाहिए वो नहीं मिल पा रही है। कारण क्या है? आप एक स्टाफ को चार जगह ड्यूटी लगा रहे हैं, कई जगह का प्रभार में काम करा रहे हैं, तो निश्चित रूप से वो काम कैसे करेंगे, कैसे अपना बेहतर देंगे? आपने जब कॉन्ट्रेक्चुअल स्टाफ की बहाली की तो उसमें तो आपने दिया, आपने लिखा कि आपको जो है एक पद के लिए, एक ब्लॉक के लिए या एक काम के लिए आपको बहाल किया जा रहा है। लेकिन आप देखेंगे जैसे ही आप बहाली आपकी हो जाएगी, आपको एडिशनल चार्ज जो है थोप दिया जाएगा, पेमेंट आपको उतना ही मिलना है। समझ जाइए व्यूअर, जो भी व्यूअर हैं जो देख रहे हैं सुन रहे हैं वीडियो को, मैं बताना चाहूँगा पेमेंट उतना ही मिलना है। ये नहीं कि पेमेंट आपको ज़्यादा मिल रहा है या कम मिल रहा है, लेकिन हमेशा जो है स्वास्थ्य संविदा कर्मचारियों को साथ जो है बिहार सरकार स्वास्थ्य विभाग शोषण करता है और ये बहुत ही निंदनीय है और इस पर गवर्नमेंट को विचार करना चाहिए और समान काम समान वेतन लागू करे, सभी संविदा स्वास्थ्य संविदा कर्मचारियों को नियमित करे और जो एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा प्रभार दिया गया है वो सब एक्स्ट्रा को एक्स्ट्रा प्रभार को बंद करे और आप बहाली कीजिए। ठीक है, आप बहाली कीजिए। अभी आप देखेंगे कि अगर मैं रेलवे की बात करूँ, भारत सरकार का, किस तरह से रेल के दुर्घटना जो है लगातार आपको देखने को मिल रहा है। क्यों? क्योंकि बहाली नहीं हुई है। ठीक है, बहाली सीटें बहुत वैकेंट है, एक एक व्यक्ति जो है, एक एक पर्सन जो है बहुत जगह चार्ज में है। यही हाल है स्वास्थ्य विभाग का, बिहार सरकार का। इतना लोग चार्ज में है, प्रेशर में है, लेकिन गवर्नमेंट जो है बहाली नहीं कर रही है, सोई हुई है। तो उनको उठना होगा और स्वास्थ्य के हित में, लोगों के हित में, बिहार के हित में अधिक से अधिक जितने भी पद है सब पर परमानेंट बहाली कीजिए और एक व्यक्ति से एक ही काम कराइए, अलग अलग चार्ज देकर काम ना कराएं जिससे उसके कार्य क्षमता पर असर पड़े। Thank you very much.